भूटान तक रेल लिंक ट्रेड कॉरिडोर पर समझौता, चीन के इरादों पर पानी फेर देगा भारत। भूटान और चीन के बीच सीमा समझौते की तरफ बढ़ रही बातचीत भारत को टेंशन देने वाली थी। हालाँकि भारत और भूटान के संबंध पर चीन की वजह से कोई फर्क नहीं पड़ने वाला है। भारत और भूटान के बीच व्यापार, तकनीक और सीमा पार परिवहन को लेकर कई ऐसे समझौते हुए जो कि दोनों देशों के संबंध और मजबूत करेंगे। वहीं यह चीन के लिए एक बड़ा झटका हो सकता है। आपको बता दें कि भारत और भूटान के बीच पहले रेल लिंक का सर्वे भी पूरा हो गया है। वहीं दोनों देश एक और रेल लिंक पर विचार कर रहे हैं। चीन को झटका। भूटान के किंग जिग्मे खेसर एक सप्ताह के भारत दौरे पर हैं। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी से मुलाकात के बाद दोनों ने संयुक्त बयान जारी करके नए समझौतों की अहमियत बताई। आपको बता दें कि इन दिनों भूटान के रुख में बदलाव की चर्चा जोरों पर थी। बताया जा रहा था कि भूटान और चीन बातचीत के जरिए सीमा विवाद का हल निकालने में जुटे हैं और उन्हें सफलता भी मिलने वाली है। हालाँकि अब भारत और भूटान के आगे बढ़ते संबंधों को देखकर कहा जा सकता है कि भूटान चीन के साथ ऐसा कोई समझौता नहीं करेगा जिससे भारत का नुकसान हो। प्रधानमंत्री मोदी ने जिग्मे खेसर को भूटान के विकास के लिए हर संभव मदद का आश्वासन दिया है। इसके अलावा असम के कोकराझार से भूटान के गेलेफू के बीच बनने वाले रेल लिंक के फाइनल लोकेशन सर्वे पर दोनों देशों के बीच बात बन गई है। जल्द ही इस रेल लिंक का भी काम शुरू हो सकता है। इसके अलावा दोनों देशों ने पश्चिम बंगाल के बनारहाट से भूटान के सामत्से के बीच भी रेल लिंक बनाने पर विचार किया है। इससे भूटान और बांग्लादेश के बीच भी व्यापार आसान हो जाएगा। भारतीय रेलवे ने शुरू कर दिया भारत भूटान रेल लिंक पर काम। भारतीय रेलवे ने कोकराझार और गेलेफू के बीच सत्तावन किलोमीटर में शुरुआती वे पूरा कर लिया है। इसके अलावा दोनों देशों ने व्यापार को और मजबूत करने के लिए ददगिरी चेकपोस्ट को अपग्रेड करने पर सहमति जताई है। साझा बयान में कहा गया कि भारत सरकार बारहवीं और तेरहवीं पंचवर्षीय योजना के लिए भूटान को ब्रिज फाइनेंसिंग करेगा। भूटान के किंग ने प्रधानमंत्री मोदी का धन्यवाद दिया।